छैल छबीली सलोनी पनघट पर अपनी सखियों संग खेल रही थी। जो पहले दौड़कर इस कुएं के पत्थर को छूकर आएगा वही जीतेगा। और सब सखियां दौड़ते हुए कुएं की पनघट को छूने लगी। <laughs> बस इतनी ही तेज दौड़ सकती हो तुम, दौड़ना तो अब तुम मेरा देखना। और सलोनी बेफिक्री सी हवा में अपना दुपट्टा लहराते हुए दौड़ने लगती है। हम्म, बहुत कठिन है डगर पनघट की, पन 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 पनघट की। <laughs> सलोनी का पांव जैसे ही पनघट पर आता है वो कुएं में जाकर धम गिरती है। एक जवान लड़की के कुएं में गिर जाने से खूब हाहाकार मचता है। सलोनी, सलोनी, किसी को दिखाई दे रही है क्या वो? ये तो अंधेरा कुआं है, कैसे दिखाई देगी? सलोनी तो ठीक है क्या? अरे मदद मंगवाओ, हमारी सलोनी गिर गई है। सब लोगों में अफरा तफरी मच गई थी। तभी पेड़ के पास खड़ा एक लड़का सब चुपचाप देख रहा था। वो मुंह मोड़कर वहां से चला जाता है। सलोनी गिरने से बेहोश हो गई थी। तभी उसे ऐसा महसूस होता है कि उसके आसपास कुछ चल रहा है। वो घबरा कर उठती है तो कुएं में एकदम अंधेरा था। कोई है? बचाओ, मेरी मदद करो, मदद करो मेरी। तभी पानी की हलचल बढ़ती है और देखते ही देखते उसमें से एक काले सांप की विशाल पूंछ बाहर आती है। ये देख सलोनी फिर से चीखने लगती है, मगर बाहर कोई भी नहीं था। सब मदद बुलाने गए थे। मुझे मत डसना, मत काटना, मैं तो बस खेलते हुए गिर गई थी। तभी वो विशाल सांप अपनी पूंछ की कुंडली में सलोनी को जकड़कर कुएं से बाहर आकर रख देता है। सलोनी घबराई हुई थी। सांप का फन सलोनी के चेहरे के पास था। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, ओम नमः शिवाय। सलोनी के मुंह से मंत्र सुनकर उस सांप की आंखों से अश्रु धारा बहने लगती है। ये देख सलोनी को अचंभा होता है, पर सांप ने अभी भी उसे कुंडली लगाई हुई थी। सलोनी उसे रोता देख करुणा से पूछती है, क्या हुआ? तुम रो क्यों रहे हो? भूख लगी है तुम्हें? क्या बात है सांप? कौन हो तुम? कहाँ से आए हो? तभी वो काला सांप सलोनी के कान के पास फन लाता है और बुदबुदाता है, माँ हूं मैं तुम्हारी, सुनैना, नागिन सुनैना। ये सुन सलोनी की सांसें एक बार फिर से हलक में अटक जाती हैं। वो कुछ और पूछती कि तब तक सखियां गांव वालों को लेकर आ गई थी। वो सब देखते हैं कि कैसे एक विशाल नागिन ने सलोनी को जकड़ा हुआ है और उसका फन सलोनी को डसने ही वाला था।
अरे अरे वो देखो, देखो देखो, किसी जहरीला अजगर ने हमारी छोरी को जकड़ लिया है। अरे कोई बचाओ, बचाओ, कोई बचाओ इसे।
और गांव वाले आप देखते हैं न ताव, बस उस नागिन से सलोनी को खींच उसके शरीर से उसे अलग कर देते हैं और जमीन पर नागिन को गिराकर लाठियों से कूट मारते हैं। वो बेचारी दर्द में करा रही थी। तभी सलोनी के जहन में बार-बार वो शब्द गूंज रहे थे, मैं माँ हूँ तुम्हारी, मैं माँ हूँ तुम्हारी, मैं माँ हूँ तुम्हारी। चुप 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 सब। और ये क्या है? क्या तुम सब लोग इस बेचारे सांप को मार डालोगे? ये मुझे यहाँ से निकालने आया था। आ गई ना मैं बाहर, बस अब। सलोनी की बात से गांव वालों का ध्यान जैसे ही भटकता है, नागिन रेंगती हुई कुएं में गिर जाती है।
लो, एक तो नेकी करो, ऊपर से कुएं में डाल। चलो भाई चलो, तारीफ तो दूर, यहाँ इस पिद्दी सी छोरी का भाषण और सुनना पड़ रहा है।
और सब गांव वाले लड़की को वहीं छोड़कर चले जाते हैं। सखियां भी वहीं थीं। ये क्या सलोनी, एक तो इन लोगों ने तुझे बचाया और फिर भी तू इन्हीं पर चिल्ला दी। वो मैं मैं बस घबराई हुई थी यार। वैसे तो इतने गहरे कुएं से बाहर आई कैसे? सलोनी बिना कुछ बोले ही अपने घर की ओर बढ़ने लगती है। तभी वो मुड़कर देखती है तो आज उस पेड़ के पीछे कोई भी नहीं खड़ा था। अक्सर ही वहां गौतम नाम का लड़का रहता था, गांव के सरपंच का बेटा। सहमा सा तो रहता ही था, मगर मन ही मन सलोनी को बहुत चाहता था, मगर कुछ बोल नहीं पाता था। सलोनी भी ये नोटिस करके खूब भाव खाती थी, मजा आता था उसे। और कुछ कुछ सोचते हुए वो अपने घर के बाहर जाकर खड़ी होती है। दरवाजा खुलता है। दरवाजा खुलते ही अंदर खड़ी औरत सलोनी से लिपट जाती है। अरे माँ, माँ मैं एकदम ठीक हूँ। कहाँ ठीक है? ठीक कहाँ है बता, कहाँ ठीक है? नहीं है तू ठीक, देख कितनी भीग गई है मेरी बच्ची। मुझे पता चला कि तू उस मौत के कुएं में गिर गई थी। क्यों करती रहती है ऐसी शैतानियां? तुझे चैन नहीं आता क्या अपनी बूढ़ी माँ को झटके देने से? हाँ। <laughs> मेरी फिल्मी माँ, बस देखो तो मैं एकदम ठीक हूँ। अच्छा एक और बात, आज पनघट में जब मैं गई थी तो मैं बहुत नाची भी। अगली बार तुम भी नाचोगी? माँ बेटी मिलकर ठुमका लगाएंगी। <laughs> बहुत कठिन है डगर पनघट की, पन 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 पनघट की। <laughs> शैतान कहीं की, छोड़ मुझे तंग मत कर, देख सारा काम फैला पड़ा है। करो ना माँ। सुभद्रा भी सलोनी के साथ कमर मटकाकर नाचने लगती है और दोनों लोग खूब हंसते हैं। एकदम खुशी का माहौल था। तुझे कुछ हो गया तो मेरी बरसों की तपस्या खराब हो जाएगी। तपस्या? एक बेटी को पाल पोस कर बड़ा करना तपस्या ही तो है। अपना ख्याल रखा कर सलोनी। दोनों माँ बेटी बात ही कर रही थी कि तभी सुभद्रा का पति राजन भी वहां आ जाता है।
खूब महफिल जम रही है माँ बेटी की।
आप ही समझाओ इसे, ये तो मेरी सुनती ही नहीं। जवान होती लड़की है, कुछ हो गया तो। सुभद्रा फूट फूट कर रोने लगती है और अंदर चली जाती है। माँ, माँ।
चिंता ना कर बेटा, मैं देखता हूँ।
राजन सुभद्रा के पीछे कमरे में जाता है और रोती हुई सुभद्रा के कंधे पर हाथ रखता है कि दोनों ही जोर जोर से हंसने लगते हैं। सुभद्रा अपने आंख में आंसू छटकते हुए मुस्कुराती है।
बेस्ट नौटंकी एक्ट्रेस का रोल तो तुमको ही मिलना चाहिए।
और अवार्ड जी, वो भी तो मैं ही लूँगी। उफ, बेटी बेटी करके तो मैं थक गई हूँ।
पर अब जब सांप को घर में पाल ही लिया है तो ये बेटी बेटी तो हमको करते ही रहना पड़ेगा।
हम्म, ठीक बोल रहे हो। और ये कहकर वो फिर से आंखों में मगरमच्छ के आंसू लाकर रोने लगती है। तभी सलोनी कमरे में आती है और अपने माँ बाप के सीने से लग जाती है। रोती फैमिली पर हैप्पी फैमिली। आखिर ऐसा भी क्या राज था जो सुभद्रा और राजन सलोनी का परिवार होने के बावजूद उससे दिखावे का प्यार करते थे। बाबा, एक बात पूछूं, क्या आपकी माँ के अलावा भी किसी और से शादी हुई थी? मतलब मेरी कोई सौतेली माँ भी है क्या? ये सवाल सुनते ही राजन और सुभद्रा एक दूसरे का चेहरा देखते हैं।
हाँ बिटिया, तेरे ही बाबा का विशाल स्वयंवर रचा था और मैंने सबसे विवाह भी कर लिया था। जा पगली, सोने चली जा।
सलोनी के जाने के बाद सुभद्रा घबराई सी राजन से पूछती है, इसे कहीं कुछ पता तो नहीं चल गया है?
नहीं, पता चलने की गुंजाइश ही नहीं है।
और रात का समय आता है। सलोनी खिड़की से देखती है कि जंगल से कोई रोशनी उसके कमरे तक आ रही है। सलोनी उठकर देखती है तो वहां गौतम खड़ा था जो शीशा लेकर चांद के आगे कर रहा था। बस आज बहुत हुआ, ये लड़का खुद कभी कुछ बोलेगा नहीं। एक लड़की अगर बोले तो वो पाप हो जाएगा। वैसे भी लड़कियां कहाँ पहले अपने दिल की बात बताती हैं, अच्छा थोड़ा ही लगता है। बोलना तो इसे ही पड़ेगा, वरना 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 मैं हाँ ये चाकू लेकर उसके हलक में उतार कर सब उगलवा लूंगी। सलोनी गर्म जोशी से कमरे से बाहर निकलकर जाने ही वाली थी कि तभी सुभद्रा उसे देख लेती है। कहाँ जा रही है इस समय बाहर? पता है ना जंगल में खतरा है। सलोनी अपनी माँ से बहुत जिद करती है। माँ मान जाओ, नहीं तो मैं। सुभद्रा उसके हाथ में चाकू देखकर थोड़ा घबराती है। अच्छा, तो अब माँ को चाकू दिखाएगी, हैरी? लगता है दिमाग फिरवा कर आई है। अचानक से सुभद्रा का रवैया अलग सा था। नहीं माँ, पर ये आप कैसे बोल रही हैं? अ- अरे नहीं नहीं, वो मैं आजकल एक सीरियल देख रही थी, उसमें वो ऐसे ही बात करते हैं ना। <laughs> जा बिटिया, कमरे में सोने चली जा। और सुभद्रा सलोनी को सोने भेजकर अपने कमरे में आकर बिस्तर पर लेटती है, मगर वो जैसे ही बगल में देखती है उसके पास सलोनी खड़ी थी। राजन और सुभद्रा थोड़ा सहम गए थे। सलोनी बेटी, क्या हुआ? सोना नहीं है? माँ, आज पनघट पर एक अजीब घटना हुई, मैं कुएं में गिरी और फिर। सलोनी दोनों को पूरी बात बताती है। ये सुन वो इतने हैरान नहीं हुए। और फिर जब वो सांप मेरे पास आया तब मुझे पता चला कि वो सांप नहीं एक नागिन है। और वो बोली, मैं एक नागिन हूँ, तुम्हारी माँ सुनैना।
सुनैना का नाम सुनते ही राजन और सुभद्रा के गले से थूक भी नहीं उतर रहा था। माँ बाबा, वो एक नागिन थी, मैं समझ गई, मगर उसने ऐसा क्यों कहा कि माँ हूँ मैं तुम्हारी? मेरी माँ तो आप है ना, सुभद्रा माँ, तो फिर ये सुनैना कौन है? मेरा उससे क्या रिश्ता है? और रिश्ता नहीं था तो फिर उसने मुझे चोट क्यों नहीं पहुंचाई? आखिर इतने सारे सवालों के बीच मुझे कैसे नींद आएगी माँ? किसी ने कोई मजाक किया होगा, जा सो जा सलोनी। सलोनी के सवालों के जवाब अभी भी नहीं मिले थे। वो कमरे में चली जाती है। सुभद्रा घबराई राजन की ओर देखती है। आखिर कौन होगी वो? वो कौन थी? इसका जवाब अब मुझे ही ढूंढना होगा। कुएं में पानी में पड़ी नागिन गांव वालों की चोट से दर्द में करा रही थी। तभी उसे ऐसा लगा जैसे कुएं में कोई आ रहा है और अगले ही पल कुएं में रस्सी और बाल्टी की मदद से नागिन को ऊपर खींचकर निकाला गया। सतह पर आते ही वो सांप से आधी इंसानी आधी नागिन के रूप में आ जाती है, जिसके शरीर पर ढेरों चोटें बिखरी हुई थी। आह, कौन है भला इंसान ये? क्या तुम मेरे जख्मों को मलहम दोगे? और सुनैना नागिन डबडबी आंखों से सामने देखती है तो उसके पास सुभद्रा बैठी हुई मुस्कुरा रही थी। तुम? हाँ हाँ हाँ, भली तो मैं बहुत हूँ। हेलो सुनैना, कैसी हो? आखिर क्या वास्ता है इस नागिन माँ का सुभद्रा से? कौन है सौतेली माँ? क्या सलोनी अपनी माँ की असली कहानी जान सकेगी? जानने के लिए देखते रहिए नागिन माँ Vs सौतेली माँ। Thanks for watching.